हेलो एवरीवन, आज डेट है 24 जून और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। इस न्यूज़पेपर की pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या फिर आप direct Telegram channel Volcano IAS Academy को सर्च करके वहां से भी pdf को डाउनलोड कर सकते हो। फर्स्ट न्यूज मैप बेस्ड और आज हम डिस्कस करने वाले हैं पर्शियन गल्फ के बारे में। पर्शियन गल्फ के मैप को अगर आप व्यू करोगे तो आप देखोगे कि पर्शियन गल्फ जो है वो ईरान कंट्री, नॉर्थ ईस्ट में ईरान कंट्री और साउथ वेस्ट में जो अरेबियन पेनिनसुला है उसके बीच में सिचुएटेड है पर्शियन गल्फ। जो हमारा अरेबियन सी है, अरेबियन सी उसी का एक्सटेंशन माना जाता है गल्फ ऑफ ओमान को और पर्शियन गल्फ को। गल्फ ऑफ ओमान और पर्शियन गल्फ आपस में एक दूसरे से स्ट्रेट ऑफ होर्मुज के थ्रू आपस में कनेक्टेड हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, यहाँ पर एक रिवर बहती है, सत अल अरब इस रिवर को जाना जाता है जिसका नाम है सत अल अरब। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो सत अल अरब जो रिवर है वो यूफ्रेटस और टिग्रिस दो रिवर से मिलकर के, मतलब दो रिवर आती हैं, उनके कन्फ्लुएंस से एक रिवर बनती है और वो रिवर यहाँ पर पर्शियन गल्फ में प्रवेश करती है और यहाँ पर अपना डेल्टा बनाती है। डेल्टा क्या होता है? एक ऐसे स्ट्रक्चर जब रिवर एक स्टेगनेंट वाटर बॉडी में प्रवेश करने से पहले जो भी अपना सेडिमेंट साथ लेकर के आई है उस सारे सेडिमेंट को जब वो किनारे पर छोड़ देती है और उससे जो स्ट्रक्चर बनती है उसको बोलते हैं डेल्टा। ठीक है, तो ये सत अल अरब रिवर के बारे में हमने देखा। अब आगे हम देखते हैं कि पर्शियन गल्फ के साथ में कौन-कौन सी जो कंट्रीज़ हैं वो अपनी बॉर्डर बनाती हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो ईरान अपनी बॉर्डर शेयर करता है, उसके बाद में इराक, फिर कुवैत सिटी है, ठीक है, कुवैत, यहाँ पर सऊदी अरेबिया, ये कतर है, ठीक है, ये कतर है, छोटा सा शहर है, मतलब आइलैंड के रूप में सिचुएटेड है। उसके बाद में आप यूएई देखोगे और ये है ओमान। देखो ओमान का जो एक पार्ट है ना यहाँ पर है, मतलब एक छोटा सा पॉइंट बीच में यूएई आ गया और उसके बाद में ओमान यहाँ पर सिचुएटेड है। तो अगर स्ट्रेट ऑफ होर्मुज को लेकर के स्टेटमेंट आ जाए कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज कहाँ पर सिचुएटेड है, दोनों पॉइंट्स पे कौन से कंट्री सिचुएटेड है, तो एक तरफ ईरान है और एक तरफ ओमान है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये यहाँ पर ओमान का एक छोटा सा पार्ट यहाँ पर सिचुएटेड है। अब ये हमने सारे कंट्रीज़ को देख लिया कि ये कंट्री जो है वो पर्शियन गल्फ के साथ में अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं। ये जो पर्शियन गल्फ है इसको अलग-अलग समय में अलग-अलग जो देश हैं उसको अलग-अलग नाम से बोलते हैं। जैसे पर्शियन गल्फ को अरब जो गवर्नमेंट्स हैं वो अरेबियन गल्फ के नाम से भी जाना जाता है और इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक जो ऑर्गेनाइजेशन है वो इस गल्फ को गल्फ ऑफ ईरान के नाम से भी जाना जाता है। मतलब ईरान ऐसा कंट्री है जो सबसे ज़्यादा मतलब लॉन्ग बॉर्डर शेयर करता है पर्शियन गल्फ के साथ में, तो इसको ईरान गल्फ ऑफ ईरान के नाम से भी बोला जाता है इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। अब थोड़ी सी हम हिस्ट्री देखेंगे पर्शियन गल्फ की।
1980 से 1988 के बीच में ईरान और इराक, ये दो जो कंट्री हैं इनके बीच में वॉर होता है और दोनों के दोनों कंट्री एक दूसरे के जो ऑयल टैंकर्स हैं उनके ऊपर अटैक करते हैं। इस युद्ध को, ये जो वॉर था, इसको गल्फ वॉर के नाम से भी जाना जाता है और इसमें जो largely air and land based conflict देखने को मिलता है और इसके बाद में इराक का इन्वेजन हो जाता है, इराक इन्वेजन ऑफ कुवैत। ये जो पर्शियन गल्फ है ना, यहाँ पर बहुत सारा एरिया इस तरीके से था कि फिशिंग के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट एरिया था, लेकिन इस एरिया में देखो यहाँ पर गल्फ कंट्रीज हैं और गल्फ में बहुत ज़्यादा ऑयल को निकाला जाता है। ऑयल को निकालने की वजह से इसकी जो इकोलॉजी इकोलॉजी है, मतलब पर्शियन गल्फ की इकोलॉजी को यहाँ पर जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है और ऑयल स्पिल्स, मतलब जो तेल छलका है, जो तेल निकाला गया और छलक करके जो पर्शियन गल्फ में आ रहा है, उसकी वजह से यहाँ की जो इकोलॉजी है पर्शियन गल्फ की वो काफ़ी डैमेज हो चुकी है। अब थोड़ा सा हम एक पॉइंट और देखेंगे, यूएई के बारे में आपने यहाँ पर डिस्कस किया कि यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात एक कंट्री है। इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री हम देख लेते हैं। देखो जो यूएई है वो एक इलेक्टिव मोनार्की है, मतलब सेवन अमीराट्स हैं, सात छोटे छोटे, एक तरीके से आप छोटे छोटे कंट्री मान सकते हो, वो मिल करके वो मिल करके यूएई बनाते हैं। उसमें कौन कौन से मतलब मेजर अमीराट्स आते हैं, तो उसमें अबू धाबी है जो यूएई की क्या है, कैपिटल है। Abu Dhabi, Ajman, Dubai, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah और उम्म अल कुआ, ये सात ऐसे छोटे छोटे एरिया हैं और वो मिलकर के यूएई को बनाते हैं। अब इसमें क्या होता है कि देखो ये जो सात अलग अलग हमने स्टेट माने, इनके सबके खुद खुद के शेख होते हैं, मतलब खुद खुद के शेख होते हैं, खुद खुद अपनी सरकार को चलाते हैं, लेकिन टुगेदर ये सातों मिलकर के अपना खुद का एक प्रेसिडेंट चुनते हैं और जो यूएई को गवर्न करता है। तो ये यूएई के बारे में हमने बेसिक फैक्ट्स देखे। अब यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन है गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल, उसको भी हम देख लेते हैं। गल्फ कॉरपोरेशन ऑफ काउंसिल जो है वो एक regional inter governmental political and economic union है और इसमें छह कंट्रीज आते हैं। छह कंट्रीज कौन कौन से हैं तो आपको पता होना चाहिए कि यूएई है, उसमें सऊदी अरेबिया है, कतर है, तीन हो गए, ओमान है, इसके अलावा कुवैत है और बहरीन है। तो ये सारी चीज़ें जो मिलकर के, ये सारे जो कंट्री हैं ना छोटे छोटे, ये मिल करके, बहरीन देखो यहाँ पर है, ये छोटा सा आइलैंड कंट्री है, ये मिल करके क्या बनाते हैं, ये बन, मिल करके बनाते हैं Gulf Corporation of Council. Gulf Corporation Council जो है उसका जो हेड क्वार्टर है वो रियाद सऊदी अरेबिया में है, मतलब सऊदी अरेबिया की जो कैपिटल है वहाँ पर ही गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल का क्या है, हेडक्वार्टर है। कल हमने एक और ऑर्गेनाइजेशन देखा था, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन, उसका हेडक्वार्टर है जेद्दा सऊदी अरेबिया में, मतलब सऊदी अरेबिया की जो सिटी है जेद्दा, वहाँ पर सिचुएटेड है। तो ये आपको ध्यान रखना है, दोनों में एक दूसरे से जो चीज़ें एक दूसरे से अलग करती हैं वो आपको ध्यान में रखनी है। तो इसमें छह कंट्रीज़ के आपको नाम याद हो गए, कुवैत हो गया, सऊदी अरबिया हो गया, बहरीन हो गया, कतर हो गया, यूएई हो गया और ओमान। ये सारे मिलकर के गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल बनाते हैं। 1981 में इसको बनाया गया था और उसका मेजर रीजन ये था कि इन सारों के ये जो एरिया है इनका geographic proximity, similar political system based on Islamic beliefs, joint destiny and common objective, इन सारे चीज़ों को कंप्लीट करने के लिए ये काउंसिल बनाई गई थी। ठीक है, तो ये हमने पर्शियन गल्फ के बारे में सारी इम्पोर्टेंट जो फैक्ट्स हैं उनको हमने देखा। यूएई कैसे एग्जिस्ट करता है, उसका बेसिक फैक्ट्स क्या है उसको देखा। एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट और देख लेते हैं। ये जो लाइन आप देख रहे हो ना, जो यहाँ से पास हो रही है, इसको बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। क्या बोलते हैं? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, मतलब साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड, और ये यहाँ से पास होती है। आपको ये भी पता है कि हमारे इंडिया से भी नॉर्थ लैटिट्यूड साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड पास होती है, मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, एट स्टेट से पास होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये हो जाती है कि अरेबियन पेनिनसुला में अगर हम देखें तो सऊदी अरेबिया से पास हो रही है, यूएई से पास हो रही है और ओमान से पास हो रही है। और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें हम देखें तो ओमान का जो मस्कट है, मतलब ओमान की जो कैपिटल है मस्कट, वो बिल्कुल ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास सिचुएटेड है। इसके आसपास वाले एरिया में देखो, देखो जो रियाद है वो नॉर्दर्न पार्ट में, यूएई की कैपिटल जो है अबू धाबी वो भी नॉर्दर्न पार्ट में सिचुएटेड है। तो देखो इस तरीके से क्वेश्चन आ जाता है कि आपको इनकी शहर को, ये जो कैपिटल है इनके नाम दे देंगे। क्यों दे देंगे? क्योंकि मस्कट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर सिचुएटेड है, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि पूछ लेंगे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नॉर्थ में सिचुएटेड है या फिर साउथ में सिचुएटेड है। तो जो भी मेजर, जब भी आप किसी कंट्री को व्यू करो और लगे कि वहाँ से कोई इंपॉर्टेंट लाइन पास हो रही है, तो कौन कौन सी मेजर सिटीज उसके ऊपर सिचुएटेड है वो आपको पता होना चाहिए। उन सिटीज़ के बारे में आप देख लीजिए और अदर अदर एरियाज जो बॉर्डर बना रहा है उस कंट्री के साथ में, उसकी मेजर सिटीज ऊपर स्थित है या फिर नीचे साउथ वर्ल्ड में सिचुएटेड है। तो ये पर्शियन गल्फ के बारे में सारे बेसिक फैक्ट्स थे। अब The Hindu की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट न्यूज देखो, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने क्या किया है कि माल्या, विजय माल्या, नीरव, मेहुल चौकसी जो केसेस थे उनमें जो हमारे गवर्नमेंट बैंक थे उनको काफ़ी पैसा खर्च, उनका काफ़ी पैसा एक तरीके से लंबे समय से डोरमेंट अवस्था में था, तो उसको ईडी ने अब कोशिश की है कि उनकी जो भी एसेट्स थी उनको बेचने की कोशिश की है, रिकवरी करने के लिए, और उससे पैसा गेन किया है 8,441 और वो बैंक को सौंपा गया है। ठीक है, अब इसमें क्या किया जाएगा, देखो, इतने करोड़ की जो एसेट्स थी उनको सीज किया जा चुका था और फिर क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस चल रहे हैं बिजनेसमैन विजय माल्या, नीरव मोदी और मेहुल चौकसी के ऊपर। अब ये जो ईडी जो टर्म है ना वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ये क्या होता है इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो, जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट होता है वो एक मल्टी डिसिप्लिनरी मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन होता है और इसका मेजर काम ये होता है कि ये दो लॉज होते हैं, दो टू स्पेशल फिजल लॉज, जिसमें फर्स्ट है फेमा और सेकंड है पीएमएलए एक्ट। फेमा क्या होता है? Foreign exchange management act 1999 and prevention of money laundering act 2002 PMLA act. ये दोनों जो एक्ट होते हैं इनको इम्प्लीमेंट करने का काम करता है, उसके अकॉर्डिंग जो भी वर्क होता है वो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट करता है। अगर थोड़ा सा इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को देखें तो 1 मई 1956 को इस डायरेक्टरेट का ये जो पोस्ट है इसका ओरिजिन होता है और इसको शुरुआत में डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंडर इसको रखा गया था, ठीक है। और इसका मेजर काम ये था कि फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन जो एक्ट है, फेरा एक्ट, उसको ये गवर्न करे। 1957 की बात है, ये जो यूनिट है मतलब ईडी जो यूनिट थी इसका नाम चेंज कर दिया गया। शुरुआत में इसको जो नाम है वो इन्फोर्समेंट यूनिट मतलब ईयू नाम दिया गया था और बाद में 1957 में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, मतलब ये जो नाम है वो शुरुआत में नहीं आया था, बाद में इसमें चेंज किया गया था। और इसका जो पावर है वो दे दिया गया। शुरुआत में डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंडर आता था, बाद में इसको डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर दे दिया गया। कुछ समय के लिए इसको department of personnel and administrative reforms के अंडर भी रखा गया था। तो ये हमने ईडी के बारे में बेसिक फैक्ट्स देखे। The Hindu के एडिटोरियल पेज पर कुछ डाटा आए हैं, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो, कोविड को लेकर के डाटा है, इंडिया का कंपैरिजन किया गया है अदर कंट्रीज के साथ में। इसमें बताया गया है कि मंगलवार को इंडिया में 3 करोड़, मतलब ऐसे पेशेंट जिनको कोविड हुआ है उनकी संख्या 3 करोड़ हो गई है। अगर हम देखें तो इंडिया ने सबसे ज़्यादा जो है यूएस जो है फर्स्ट नंबर पे है, मतलब सबसे ज़्यादा जो केसेज है वो यूएस में देखने को मिले 3.35 करोड़ केसेज। अगर हम बात करें डेथ की तो इंडिया में 4 लाख डेथ अभी तक हो चुकी है कोविड की वजह से। एकमात्र यूएस ऐसा है जिसमें 6 लाख डेथ हो चुकी है। सेकंड नंबर पर ब्राज़ील है जिसमें 5 लाख डेथ हो चुकी है और सबसे ज़्यादा मतलब इतनी फैटिलिटी जाता है यूएसए में और ब्राज़ील में। इसके अलावा अगर डेली डेथ की बात करें, डेली डेथ कितनी हो रही है और डेली केसेज कितने आ रहे हैं, तो उसमें इंडिया सेकंड नंबर पर है ब्राज़ील के बाद में। अगर वैक्सीनेशन की बात करें तो इंडिया में इंडिया यूएस के बाद में सेकेंड हाईएस्ट नंबर, मतलब जहां पर वैक्सीनेशन दी जा रही है, और इंडिया में 17% पॉपुलेशन ऐसी है जिसको वन डोज दी जा चुकी है। इसमें चाइना को शामिल नहीं किया गया है, ये जो भी स्टडी हुई है इसमें चाइना को शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। तो ये कुछ डाटा थे कोविड को लेकर के कि इंडिया कहाँ पर अपनी सिचुएशन को एडजस्ट करता है। नेक्स्ट न्यूज है, देखो बॉर्डर एरियाज को लेकर के इशू है। चाइना हमारा जो LAC, line of actual control, उस एरिया में दोबारा से प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, दोबारा से अपनी जो आर्मी है उसको वहाँ पर एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है इस बॉर्डर एरियाज़ को लेकर के। तो इसी प्रॉब्लम को लेकर के यहाँ पर कतर इकोनॉमिक काउंसिल में हमारे external affairs minister S Jaishankar अपना स्टेटमेंट दे रहे थे। तो उस समय उनसे पूछा गया कि आपके टेरिटरी में जो इंक्रोचमेंट हो रहा है उसको आप किस तरीके से रोकोगी। तो एक्सटर्नल अफेयर्स एस जयशंकर के द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया। उन्होंने ये बोला कि जो रेगुलर डिप्लॉयमेंट हो रहे हैं और चाइना के साथ में एक रिटर्न कमिटमेंट हुई हो चुका है कि हम दोनों के दोनों जो देश हैं वो बॉर्डर एरियाज़ में बॉर्डर एरियाज़ में अपनी जो आर्मी है उसको डिप्लॉय नहीं करेंगे। लेकिन अगर फिर भी ये प्रॉब्लम हो रही है तो हम चाहते हैं कि बहुत ही अच्छे से इस प्रॉब्लम को सोल्व किया जाए, साइलेंटली पीसफुली इस प्रॉब्लम को सोल्व किया जाए, ताकि दोनों के दोनों देश हैं जो एक दूसरे के म्यूचुअल इंटरेस्ट, म्यूचुअल रेस्पेक्ट और म्यूचुअल सेंसिटी के आधार पर हमारे रिलेशनशिप को हम बरकरार रख पाए। एस जयशंकर से ये भी पूछा गया कि क्या आप क्वाड का यूज़ करोगे चाइना को काउंटर करने के लिए, तो एस जयशंकर ने अपने स्टेटमेंट पे आंसर दिया कि देखो जो क्वाड है वो इनफॉर्मल ग्रुप है और इसमें इंडिया, यूएस, ऑस्ट्रेलिया और जापान, इनका जो मेजर रीजन है वो सिर्फ इंडिया की जो बॉर्डर सिचुएशन है उसको सोल्व करने के लिए ग्रुप नहीं बना है। ये ग्रुप इसलिए बना है कि बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि सिक्योरिटी हो गई, मैरीटाइम सिक्योरिटी, कनेक्टिविटी, वैक्सीन, इन सारे जो इशू हैं उनके ऊपर डिस्कस करने के लिए क्वाड के ऊपर, क्वाड को दोबारा से रिवाइवल कर किया गया है। अगर आप ये पूछो कि क्वाड का यूज़ किया जाए किसके लिए, बॉर्डर इशू को सॉल्व करने के लिए, तो एस जयशंकर ने एक बात बोली कि आप एप्पल्स एंड ऑरेंजेज, मतलब दो अलग अलग बात कर रहे हो, आप तो एक दूसरे की चीज़ों को एक दूसरे के साथ में मिलाने की कोशिश कर रहे हो, तो गलत बात है। दो बड़े इश्यूज हैं, हमें रेगुलर डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है, नहीं होना चाहिए बॉर्डर वाले एरियाज़ में, क्योंकि जो हमारा डिसएंगेजमेंट जो प्रोसीजर चल रहा है, हालांकि उसमें पेंगोंग जो लेक है उसके ऊपर डिस्कशन हो चुका है, लेकिन फिर भी बहुत सारे इश्यू हैं जैसे Depsang, Demchok, Gogra, hot spring area in Ladakh, ये अनरिजोल्व्ड इशू हैं, मतलब इनके ऊपर बात हो रही है लेकिन स्लो मूविंग इश्यूज हैं, अभी इनके ऊपर कोई भी फाइनल जो रिजल्ट है वो निकल करके नहीं आया है। तो कम से कम तब तक तो चाइना को इस स्टेटमेंट के ऊपर रुकना चाहिए था।
नेक्स्ट न्यूज, वैक्सीनेशन को लेकर के बात है कि हमारे इंडिया में देखो रेगुलर हम ये देख रहे हैं कि वैक्सीनेशन की काफ़ी डोज दी जा रही हैं और कल भी हमने देखा 63.2 लाख पीपल को वैक्सीन दी गई एक दिन में। नेक्स्ट न्यूज, कुछ स्टडी हुई है और उसमें ये माना गया है कि कोविड से पहले और कोविड के बाद में जो माइंड की मैप की गई, माइंड को स्टडी किया गया, ऐसे लोग जिनको कोविड हुआ था और ऐसे लोग जो नॉर्मल थे, तो उनके ब्रेन में कुछ ट्रेसेस देखे गए, कुछ चेंजेस देखे गए, जिसकी वजह से बाद में आने वाले समय में मेमोरी के ऊपर कुछ इफेक्ट हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज देखो, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के थ्रू जो बेनिफिशियरीज हैं उनको एडिशनल फूड ग्रेन दिया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा। अब इसमें क्या किया जा रहा है, इस टाइम को एक्सटेंड कर दिया गया है कि जुलाई टू नवंबर, पहले जून तक दिया जा रहा था, अब जुलाई टू नवंबर मतलब आगे आने वाले पाँच महीनों तक और ये जो एडिशनल फूड ग्रेन है वो दिया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज फॉरेन पेज से है, यहाँ देखिए क्लाइमेट चेंज को लेकर के प्रॉब्लम है। इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि अभी जो हमें डर सता रहा है ना, जो हमें ये डर लगता है कि क्लाइमेट चेंज हो जाएगा, ये जो क्लाइमेट चेंज है जितना लंबा समय हम मान रहे हैं कि इतने लंबे समय के बाद में ये हमें इफेक्ट करेगा, ऐसा नहीं है। बहुत जल्दी जो क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट क्राइसिस है, उसका इफेक्ट देखने को मिलेगा हमारी अर्थ के ऊपर, क्योंकि जो एमिशन हो रहा है ग्रीन हाउस गैस एमिशन का, उसकी वजह से जो हमारा प्लेनेट है वो काफ़ी गर्म हो रहा है। और गर्म होने का अभी आपने The Hindu हम रेगुलर डिस्कस करते हैं, आपने जो अंटार्कटिका है हमारा कॉन्टिनेंट, वहाँ पर बर्फ़ जमी हुई है और उस बर्फ़ में से एक बहुत बड़ा टुकड़ा टूट करके अलग हो गया है। तो ये किसका इफेक्ट देखने को मिल रहा है? ये इफेक्ट देखने को मिल रहा है ग्रीन हाउस गैस एमिशन का, जिसकी वजह से टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से क्लाइमेट चेंज बहुत जल्दी होगा। पहले जो मॉडल्स थे वो ये प्रेडिक्ट कर रहे थे कि 2100 से पहले कोई भी ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जो यूएन ड्राफ्ट रिपोर्ट है उसने ये बोला है कि ऐसा नहीं है कि इस समय से पहले ये जो हमने टारगेट फिक्स किया है, ये एक डेट डिसाइड की है, इससे पहले क्लाइमेट चेंज नहीं होगा, टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। टेम्परेचर इंक्रीज होगा और टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग होगी। ग्लोबल वार्मिंग होगी, होगी तो गर्मी बढ़ेगी, गर्मी बढ़ने की वजह से जो भी आइस वाला एरिया है वो पिघलेगा, सी लेवल बढ़ेगा, छोटे छोटे जो आइलैंड्स कंट्री हैं वो मर्ज हो जाएंगे ओशन के अंदर, और वहाँ की जो पॉपुलेशन है उसका जो बर्डन है वो क्रिएट होगा अदर कंट्रीज़ के ऊपर। तो रिसोर्सेज कम होते जाएंगे और क्या हो बढ़ता जाएगा, प्रेशर बढ़ता जाएगा। तो ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम सामने आने वाली है। नेक्स्ट न्यूज, यहाँ देखिए हांगकांग से रिलेटेड है, हांगकांग का एक न्यूज़पेपर है जिसको बोलते हैं एप्पल डेली। इसको अनाउंस कर दिया गया है कि इसको शट डाउन कर दिया जाएगा। तो कम्युनिस्ट पार्टी, चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है जिसको हंड्रेड ईयर्स कंप्लीट हो गए हैं, उस कंप्लीट हंड्रेड ईयर्स को भी सेलिब्रेट किया जा रहा है चाइना में। उस कम्युनिस्ट पार्टी की एक तरीके से धज्जियाँ उड़ाने का काम करता था ये एप्पल डेली। मतलब कि डेमोक्रेसी के लिए सबसे ज़्यादा सामने खड़ा होने वाला हांगकांग का ये न्यूज़पेपर था और इसको अब बंद कर दिया गया है क्योंकि इसके जो पत्रकार हैं, जो भी इसके जर्नलिस्ट हैं, उन सबको तो किसमें जेल में डाल दिया गया, इसको जो भी पैसा आता था उस सबको बंद कर दिया गया। नेशनल सिक्योरिटी लॉ एक नया लागू किया गया था चीन के द्वारा हांगकांग में, और उसी के तहत जो बहुत सारे समर्थक थे, फॉलोअर्स थे डेमोक्रेसी के, उन सबको प्रिजन में डाल दिया गया। तो एक तरीके से डेमोक्रेसी के लिए जो भी आवाज़ उठाएगा चाइना में, चाइना उसको कर्ब करने की कोशिश करेगा और चाइना की जो गवर्नमेंट है उसके खिलाफ में कोई भी स्टेटमेंट देगा तो उसको चाइना क्या करेगा, कोशिश करेगा कि उनको सबको ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि चाइना अब नहीं चाहता कि कोई भी उनके खिलाफ में स्टेटमेंट दे। तो देखो ये एप्पल डेली जो टर्म है वो इम्पोर्टेंट न्यूज़ में हो जाती है। पूछ लिया जाएगा कि एप्पल डेली क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि एक न्यूज़पेपर है और हांगकांग से रिलेटेड है। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। एक न्यूज़ और हम देख लेते हैं कि श्रीलंका से रिलेटेड है, हमारा पड़ोसी देश, एक आइलैंड नेशन है, वहाँ पर रानिल विक्रमसिंघे हैं जो वापस से पार्लियामेंट में आ गए हैं। उनकी पार्टी कुछ सीट जीत करके वापस में श्रीलंका की जो पार्लियामेंट है उसमें आई हैं। ठीक है, तो एक तरीके से जो वहाँ पर गवर्नमेंट है, राजपक्षे गवर्नमेंट, उसको काउंटर करने की कोशिश करेंगे। राजपक्षे गवर्नमेंट बहुत सारी इकोनॉमिक पॉलिसी के ऊपर अपना डोमिनेंस दिखाने की कोशिश कर रही है। तो इस क्राइसिस के समय में जो कोशिश की जा रही है इकोनॉमी पॉलिसी और चाइना से बहुत सारी हेल्प लेने की कोशिश की जा रही है, उन सबको काउंटर किया जा सकता है। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.